कविता अपने माँ बाप के साथ गांव में रहती थी। उसने अपनी पूरी पढ़ाई गांव में ही की थी और वो पढ़ने में बहुत होशियार भी थी। कविता अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद नौकरी करना चाहती थी, पर उसके लिए उसे शहर जाना था। कविता एक दिन अपने बाबूजी से बोलती है, बाबूजी अब मेरी पढ़ाई पूरी हो गई है।
हाँ बेटी, हमें तो यकीन ही नहीं होता कि तू इतना पढ़ लिख गई है, वरना गांव में कहाँ कोई पढ़ता लिखता है।
हाँ, अब तो हमारी बेटी को बहुत अच्छा रिश्ता मिलेगा। माँ, अभी मैं बस बीस साल की हूँ, आप मेरी अभी से शादी की बात मत करो।
अरे बेटी, पर शादी तो करनी ही पड़ेगी ना। वैसे भी हम नहीं चाहते जो गरीबी हम देख रहे हैं वो तू भी देखे। दूसरे के घर जाएगी तो आराम से जिंदगी काटेगी।
और आपका क्या मतलब? आपने अपना पेट काट काट कर जो मुझे पढ़ाया है उसका क्या? आप वही के वही गरीब और वही जिंदगी काटते रहोगे। मैं शहर जाना चाहती हूँ नौकरी करने, वहाँ जाकर मैं अच्छी नौकरी करूंगी और आपको यहाँ पैसे भेजती रहूंगी। जब ठीक लगेगा तो आपको भी वहीं बुला लूंगी। ये बात सुनकर कविता के माँ बाप एकदम परेशान हो जाते हैं और वो कविता को शहर भेजने को बिल्कुल भी राजी नहीं होते। बड़ी मुश्किल से कविता अपने माँ बाप को शहर जाने के लिए राजी करती है। आखिरकार कविता के माँ बाप मान जाते हैं। फिर कविता खुशी खुशी शहर चली जाती है। वहां जाकर वो सबसे पहले अपने लिए एक कमरा ढूंढती है। उसके बाद वो नौकरी ढूंढने के लिए निकल पड़ती है और उसे एक जगह दीवार पर एक पर्चा चिपका मिलता है। अरे, इस कंपनी में तो वैकेंसी है। कविता दिए गए नंबर पर कॉल करती है। अब अ, हेलो जी, मैं कविता बोल रही हूँ। वो मैंने अभी एक पर्चे पर देखा है, आपके ऑफिस में वैकेंसी खाली है। जी हाँ, आप आज रात को दस बजे के बाद आ जाना। दस बजे? अरे, इतनी रात को इंटरव्यू? इंटरव्यू का यही टाइम है मैम। ठीक है ठीक है, फिर मैं आती हूँ दस बजे। कविता को थोड़ा अजीब लगता है कि आखिर दस बजे कौन बुलाता है, पर उसे जाना तो था ही, इसलिए वो अपनी फाइल उठाकर ठीक दस बजे उसी पते पर पहुंच जाती है। कविता देखती है कि बिल्डिंग में कोई भी नहीं है, सब जगह अंधेरा है, पर फिर भी वो लिफ्ट में जाती है। लिफ्ट दसवीं मंजिल पर आकर एकदम से रुक जाती है। लिफ्ट का दरवाजा खुलता है और कविता लिफ्ट के बाहर आती है। सामने ही ऑफिस का गेट होता है। अंदर एक हल्की सी रोशनी होती है। कविता थोड़ी घबराई हुई होती है क्योंकि ये एक तो उसका पहला इंटरव्यू होता है और ऊपर से इतनी रात को। हिम्मत करके कविता ऑफिस का गेट खोलती है और अंदर आती है। यहाँ तो कोई भी नहीं दिख रहा। अब मैं सही जगह पर तो आई हूँ ना? जी मैम, आप बिल्कुल सही जगह पर आई हैं। कविता अपने साइड में देखती है तो एक रिसेप्शनिस्ट बैठी होती है। रिसेप्शनिस्ट को देखकर कविता के चेहरे पर काफी देर बाद मुस्कुराहट आती है। जी मैम बोलिए।
जी मेरा नाम कविता है और मेरी आपसे बात हुई थी नौकरी के लिए। ओह यस, आप अंदर चले जाइए, वो केबिन यहाँ के बॉस का है, आप उनसे जाकर मिल लीजिए। जी ठीक है, thank you. कविता अपनी फाइल लेकर अंदर बॉस के केबिन में पहुंच जाती है। अंदर बॉस की कुर्सी दूसरी तरफ घूमी हुई थी और कविता को अपने बॉस का चेहरा बिल्कुल भी नहीं दिख पा रहा होता है। सर वो मैं इंटरव्यू के लिए आई थी, ये मेरी फाइल है, इसमें मेरे सारे पेपर्स वगैरह हैं, आप एक बार देख लीजिए।
बीए किया हुआ है लीलाबाई कॉलेज से, कंप्यूटर कोर्स भी कर रखा है और टाइपिंग भी आती है, इंग्लिश कोर्स भी किया हुआ है, पर अभी फ्रेशर हो।
कविता ये सुनकर हैरान रह जाती है क्योंकि उसके बॉस ने अभी तक उसकी फाइल को हाथ भी नहीं लगाया होता है। बिना देखे इनको सब कैसे पता है?
ये सोचने की तुमको कोई जरूरत नहीं है कि ये सब मुझे कैसे पता है। मैंने तुम्हें नौकरी पर रख लिया है। तनख्वाह महीने के बीस हजार होगी और तुम्हारी जॉब दस से चार की होगी।
कविता तो खुशी से फूली नहीं समाती। बीस हजार तनख्वाह और बस छह घंटे की जॉब। थैंक यू सर, मुझे इस नौकरी की बहुत जरूरत थी। मैं कल सुबह ठीक दस बजे ऑफिस आ जाऊंगी।
सुबह नहीं कविता, रात को। ये मैंने तुम्हें रात के दस बजे से सुबह चार बजे का टाइम बताया है।
कविता रात का नाम सुनकर एकदम परेशान हो जाती है। आखिर वो ऑफिस में काम करने वाली अकेली लड़की होती है और उसे पता होता है कि उसके माँ बाप इस बात के लिए कभी राजी नहीं होंगे कि उनकी बेटी रात को ऑफिस में काम करे। कविता काफी देर तक सोचती रहती है, इतनी अच्छी नौकरी छोड़ दूंगी तो पता नहीं दूसरी नौकरी कब, कहाँ और कैसे मिलेगी। इतनी तनख्वाह भी कोई नहीं देगा, पर माँ बाबूजी को कैसे मनाऊंगी, वो तो कभी हामी नहीं भरेंगे। बस एक ही तरीका है कि माँ बाबूजी को बताऊं ही ना कि मैं रात में ऑफिस में काम करती हूँ। जी मैं आ जाऊंगी, मैं कल ठीक दस बजे पहुँच। कविता वहां से खड़ी होकर बाहर चली जाती है और उसके बाद बॉस अपनी कुर्सी घुमाता है।
<laughs> मेरे ऑफिस में तुम्हारा स्वागत है कविता। <laughs>
कविता इस बात से बिल्कुल अनजान होती है कि उसका बॉस एक भूत है। वो तो बस अपनी नौकरी को लेकर बहुत खुश होती है। उसके बाहर जाने के बाद ही वो रिसेप्शनिस्ट भी एक चुड़ैल में बदल जाती है। इधर कविता भी अपने कमरे पर पहुंच जाती है। रात को आराम की नींद लेकर जब कविता सुबह उठती है तो सबसे पहले अपनी माँ को चिट्ठी लिखती है कि वो ठीक से शहर पहुंच गई है और उसे कमरा और नौकरी दोनों मिल गए हैं। कविता पूरे दिन खाली होती है, इसीलिए वो अपने कमरे की बालकनी में जाकर खड़ी हो जाती है। साथ वाली बालकनी में एक लड़की खड़ी होती है जिससे कविता की अच्छी बातचीत हो जाती है। मेरा नाम छाया है और तुम्हारा? मेरा नाम कविता है और मैं कल ही गांव से यहाँ नौकरी के लिए आई हूँ। अच्छा, तो तुम्हारी नौकरी लग गई? हाँ, लग तो गई है।
अब वो लक्ष्मी एंटरप्राइजेज में नाइट शिफ्ट है, इसलिए इस वक्त यहाँ खड़ी हूँ। छाया से बातें करके कविता को काफी हिम्मत मिलती है। वो दिन भर आराम करके रात को ऑफिस के लिए निकल जाती है। ऑफिस में जाने के बाद वो अपने बॉस के केबिन में जाती है। उस दिन भी उसका बॉस कुर्सी का मुंह घुमाकर बैठा होता है। कविता बाहर आ जाती है और मानसी से अपना काम पूछने लगती है। वो रही तुम्हारी टेबल, वहाँ पर कुछ फाइल रखी है, वो सारी एंट्री तुमको कंप्यूटर पर करनी है। कविता अपनी सीट पर जाकर बैठ जाती है और काम करने लगती है। उसके बाद जब वो टाइम देखती है तो बारह बजकर दस हो रहे थे। अरे ये क्या हो रहा है, मैं इतने घंटों से काम कर रही हूँ और बस दस मिनट ही हुए हैं, कहीं ये घड़ी खराब तो नहीं? उसके बाद वो फिर से काम पर लग जाती है। घंटों तक काम करने के बाद जब कविता बहुत बुरी तरह से थक जाती है तो वो फिर से टाइम देखती है, पर घड़ी में बारह तीस ही बज रहे होते हैं। कविता गुस्से में आ जाती है। ऐसा कैसे हो सकता है, ये टाइम आखिर बढ़ क्यों नहीं रहा? कविता जल्दी से उस रिसेप्शनिस्ट के पास जाती है। इतनी देर हो गई है पर इस घड़ी की सुई चल ही नहीं रही है। तुम चुपचाप बस काम करती रहो। अरे पर पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं दस पंद्रह घंटे से काम ही करी चली जा रही हूँ। रिसेप्शनिस्ट अपना सर ऊपर करती है, फिर कविता की हालत उसकी शक्ल देखकर बहुत बुरी हो जाती है। उसके चेहरे से पसीने टपकने लगते हैं। <laughs> चुपचाप जाकर अपना काम करो, वरना बॉस तुमको नौकरी से निकाल देंगे। मुझे मुझे नहीं करनी यहाँ पर नौकरी, मैं जा रही हूँ अपने घर। नहीं जा सकती, अपना काम खत्म किए बिना तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। कविता वहां से भागती है और ऑफिस का गेट खोलती है, पर वो तो खुलता ही नहीं है। उसके बाद वो हड़बड़ाती हुई अपने बॉस के केबिन में जाती है। सर, सर वो बाहर रिसेप्शनिस्ट है ना, वो वो एक चुड़ैल है। इतना सुनकर वो बॉस अपनी कुर्सी से घूमता है और अब बॉस की शक्ल देखकर कविता की हालत और भी ज्यादा बुरी हो जाती है। कविता रोने लगती है, पर उसके भूतिया बॉस पर उसकी बातों का कोई असर ही नहीं हो रहा होता। कविता के पास वहां से निकलने का बस एक ही तरीका होता है। कविता अपनी सीट पर जाकर बैठ जाती है। डर के मारे उसकी हालत बहुत खराब हो रही होती है, पर वो फिर भी एक एक फाइल उठाकर काम करती जाती है। उसे काम करते करते घंटों हो जाते हैं। अब मैं क्या करूं? ये सब इनकी चाल है, ये फाइल्स कभी खत्म नहीं होगी। वो अंदर ही अंदर भगवान को याद कर रही होती है और उसे वहां से बचने का कोई रास्ता ही नहीं समझ आ रहा होता। कविता की हालत काम करते करते बहुत ज्यादा बिगड़ चुकी होती है। भूख के मारे उसका शरीर कमजोर होने लगता है और सो ना पाने की वजह से उसकी आंखों के नीचे काले घेरे पड़ जाते हैं। कविता का शरीर इस कदर जवाब दे चुका होता है कि वो एकदम से गिर जाती है। उसके बाद जब वो अपनी आंखें खोलती है तो खुद को अपने कमरे में पाती है और उसके सामने उसकी पड़ोसन छाया होती है।
मैं ही तुमको वहाँ से बचा कर लाई हूँ। ऐसे ही मैं अपने दोस्त से बात कर रही थी और बातों ही बातों में मैंने उसको तुम्हारे और तुम्हारी कंपनी के बारे में बताया। उसने मुझे बताया कि वो एक भूतिया कंपनी है। दो साल पहले की बात है, वहाँ के बॉस का अपनी रिसेप्शनिस्ट के साथ अफेयर था। वहाँ पर काम करने वाली एक लड़की ने इसकी खबर उस बॉस की बीवी को दे दी। फिर एक रात को वो अचानक ऑफिस ही पहुंच गई। जब उसने उन दोनों को साथ देखा तो उसने अगले दिन खाने के डब्बे में जहर मिलाकर अपने पति को दे दिया। जब वो खाना ऑफिस में उस बॉस और रिसेप्शनिस्ट ने खाया तो दोनों ही मर गए। वो अपनी दोस्त का शुक्रिया अदा करती है और फिर छाया उसे अपने ही ऑफिस में जॉब दिलवा देती है और दोनों अच्छे से वहीं काम करते हैं।